हेलो गाइस, वेल्ट एक्स्रेस में आपका हर्दिक स्वागत है, आज का दीन है 15 अगस 2021 संडे, तो आप सभी को इंडिपेंडेस डे की हर्दिक सुपकाम ना है, तो गाइस अभी अपने वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू, जो लोग नहीं है तो प्लीज मे से 15 परसं का रिस्क होता है, लेकिन इसमें रिवर्ड बहुत अच्छा था है, 1x, 2x का भी होता है, अगर तीन से मलब एक साल से ज्यादा होल्ड करते तो अच्छा रिटन भी आ सकता है, उसमें 2x, 3x का भी आता है, अगर आप फूल ट्रेडिंग करते हैं तो आपको इंट् परसं का प्रोफिट बूगिंग हुआ था, यानि मैं एक्सल सेट पे पूरा ट्रेड लोग का आपको समझाता हूँ, उसके बादी मैं यहां पे जो भी प्लस माइनस होता है, प्रोफिट लॉस लिखता हूँ, तो अब इस परसं का वेडियो आएगा, बाइस परसं का वेड मिलता है, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि प्लीज मेरे चैनल का आप सस्क्राइब करके रख सकते हूँ, और उससे पहले मैं बता दू कि लास संडे को जो अपने स्टॉक दिये थे, उसमें सब में अपना स्टॉप्लस हो गया था, उसके पिछे का मेन रिजन वही था कि आप अपने स्टॉप्लस में काउंट करेंगे, तो आपको अभी मैं बता देता हूँ, पांच स्टॉप्लस है, जो आप कल से, यानि कि मंडे के दिन से अगर वो लेवल पर मिलते हैं, उससे ज्यादा उपर मिलते हैं, एक परसंड के उपर तो आप उसको एवर्ड भी कर सकते हो, क्योंकि फिर रिस्क रिवर्ड अपना बिखर जाएगा, अगर निचे मिलते हैं तो डेफिनेटली ले सकते हो, लेकिन उपर मिलते हैं तो उसको एवर्ड भी कर सकते हो, तो अभी मैं आपको पांच स्विंग टेड बताने जा रहा हूँ, उसमें पहला जो स्विंग टेड म और अभी बार-बार यही पर सपोट ले रहा है, देखोगे यहाँ पर एक यह केंडल, मतलब दो-तिंग केंडल बने ही वहाँ पर बहुत ज्यादा सपोट ले रहा है, तो इसका मतलब हो, यह हुआ कि इस टॉक मल्टिकल सपोट भी ले रहा है, और उसको साथ-साथ आप देखोगे एक एंडल, तो यहाँ से स्टॉक उपर जाने के बहुत हाई चांस है, और अपना रिस्क है वह इतना ही है, और रिवर्ड बहुत अन्लिमिटेड हो सकता है, अगर आप कर्वर्वर्ड करते हो, यह मैं एक से तीस दिन के हिसाब से बताता हूँ, यह मल्टिक अगर भी साबित होते हैं, बहुत बाद, जैसे सीटी, यह सेले, तर्मिलाडो, पेट्रो, बहुत सारे अच्छा अच्छे स्टॉक है, आप मेरे पूराने वीडियो देखोगी तो पता चलेगा, जैसे हिकल, हिकल मैंने 513 पे दिया था, वह अभी करीब 700 चल रहा है, वह भी रिवर्ड कितना लेना चाहते हैं, तो सबके लिए सेम रहेगा, लेकिन रिवर्ड वो आपके उपर है कि आप कितना प्रॉपिट बूकिंग करते हैं, और कितना होल्ड रखते हैं, तो इसको अपने बाइक कर सकते हैं, आपको बाइक करने का रिजन मेंने बता दिया कि टेक आपको रूल्स मेंने खल बता है था है अगर नहीं देखा तो कल का वीडियो जाके देख सकते हैं उसमें मैंने पांच मेने पहले स्टॉप लॉस के रूल्स बता है तो सपोज ये 4,830 है उसके नीचे 1% डेली क्लोजर यानी 1% तो स्टॉप पहले आपने को फुल्डी एक्जिट करना है एक परसंट पर अगर स्टॉप उससी दिन रेगे कर लेता स्टॉप लेवर 4,830 तो अपने उसमें एंट्री करके स्ट आपको होल्ड रहक सकते है और डे का जो लो बनायोगा वो अपना नया स्टॉप लॉस हो जाएगा उसके बाद अपने को डेली क्लोज वेट नहीं करना अगर दूसरे तिसरे दिन अगर ये लो ट्रिगर हो जाता है तो अपने पुल्डी एक्जिट करना है इस टॉप को फि पिर उपर चला गया था फिर इंडी को का का इंडो को का बकल बतायता है उसमें भी सेम हो था निच्चे आया फिर उपर चला गया उसके बाद स्टॉप लोस हुआ नहीं और स्टॉक आराम से 20-25 परसंट की रैली दिया था इसलिए अच्छा स्टॉक आप से मिस नहीं होगा अगर यह स्ट्रेटरजी आप फॉलो करोगे तो तो रिस्क के बाइंग लेवल से 2.9 का है और रिवर्ट साथ परसंट का रिस्क रिवर्ट 1.4 का है टाइम ओरिजन रहेगा वो एक से 30 दिन का रहेगा तो यह डिविस लेग के उपर अनलिसिस हो गया अभी मैं आपको दूस रिवर्ट के सबसे सबसे बड़िया स्टोक है तो अपने बाइक कर सकते है तो यहां पर रिसिस्टन लिया स्टोक ने रिसिस्टन लिया उसके बाद फाइनली ब्रेक दिया प्रेक दिने के बाद रिटेस्ट किया रिटेस्ट के बाद फिर से प्रिवेस आई बना था उसको ब्रेक करके उपर गया अभी वही लेवल पे चल रहा है यानि रिस्क अपना इतना ही है जो प्रिवियस लो बना था उतना ही रिसक है तो अपने इसको ट्रेड कर सकते है उसके पिछे का बता है मैंने रिजंग की रेसिस्टन अभी देख यहां पर सपोर्ट लिया है उसके को ट्रेड के फिर से उपर ही जाएगा तो अपने इसको बाहि कर सकते है रिसक बहुत लिमिटेड है तो अपने इसको बाहि कर सकते है साथो साथ आप देखोगे ADX भी 236 B2 अच्छा है 25 के उपर है यानिं अपनी मोमेंटन स्टोक है तो आरम से यहांसे 10% तो आरम से रैली 65 है टार्गेट 340-50 कर आएगा गाईज यह अभी भी में बोल रहा हूँ यह एक से 30 दिन के इसाब से टार्गेट है अगर आप इसको carry forward करते हो आपके उपर है तो इसमें 319 के नीचे 1% लगा देना जो आए सबको 316 आ रहे तो 316 पे पूरा एक्जिट हो जाओ उसके बाद वेट करो अगर उससी दिन 319 फिर से रीगेंग कर लेता है तो आप फिर से एंट्री कर सकते हो अधरवाज वो श्टॉक 5-6 परशन नीचे गीरता है तो आप उसमें बड़े र्वाज से बच सकते हुए most job । 316 में तो आपने exit हो ही जाएंगे उसके बाद वेट करना कि 319 6 है तो ठीक है नीच आगा है तो अगर नहीं आता तो अपनी उसको में से exit करेंगे और वेट में करेंगे किस टॉक कितना भी sele अपने को उससे कुछ लेना देना नहीं है, सपोज 15% भी गिल जा है, तो अपने को लोज लेकि निकलना है 316 पही, तो रिस्क है कितना बाइंग लेवर से 2.9 का है, मैक्सीमम रिस्क आएगा, इसमें 3.9 का, क्योंकि मैंने बोला, 319 के नीचे 316, यानि मैक्सीमम 3.9 का आएग तो मैंने अनलिसिस आपको बता दिया, VETL में, यानि वेदानता में, अभी तीसरा स्टॉक बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम है हैवल्स, हैवल्स में अपने बाइक करेंगे, बाइक करने का रिजन मैंने आपको बता देता हूँ, आप सिंपल देखोगे, तो चार्ट में से उपर गया, अभी थोड़ा निच्चे आया, और उपर जा रहा है, यानि अपने इसको स्टॉक को बाइक कर सकते हैं, बाइक करने का विजिन मैंने बता दिया, ट्रेंड लाइंग का भी सपोर्ट है, ADX देखो 25 के उपर है, और विल्लियम साथ देखोगे, जितने भी उस करना है, पहले टेकिंग चैनल सब्वर्ट आपको समझा देए, बाइक का मतलब क्या हुआ, आप दियान से देखोगे, जो सपोर्ट केंडल है, रेड केंडल बनी है, उसके उपर स्टॉक ने क्लोज भी दिया है, ये लाइन के उपर है ट्रेड कर रहा है, यानि बहुत अच अचल एप एक जिड डेली क्लोज बिलो 1196, 1196 यहनि उसका जो लास्ट स्विंग था, वो अपना स्टॉप लोस लिवर्ट रहेगा, रिस्क रहेगा बाइंग लेवल से 3.9 का, 3.7 का, रिवर्ट रहेगा 12.7 का, रिस्क रिवर्ट रहेगा 1.3, यहनि 1.3 का रहेगा, ताइम रहेगा, वो अपने 1-30 दिन का रहेगा, तो तीसरा स्टॉप अपना हो गया है, हैवल्स, तो आप मेरे स्ट्रेजी देखोगे, तो सिंपल होती है, प्राइज एक्षन के उपर होती है, लेकिन लॉजिक के साथ मैं समझाता हूँ आपको, ऐसे हवा में तुपका नहीं मरता आप देखोगे, तो ट्रेंड लेंग का सपोर्ट है, उसके पिछे का रिजन क्या है, फिर बायन डिप्स भी कन्फरमेशन के लिए मैं ऐसे, कोई एक के उपर नहीं बिलीव करता है, तो प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो, तो आप वीडियो को लाइक करो, क्योंकि मैं देखता हो कि आप फिल्ट को लाइक नहीं कर रहे हो, उसे मेरे को मूटिवेशन नहीं मिल रहा है, और पता भी नहीं चल रहा है कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, तो हो सके उतना प्लीज वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, सबसे बढ़िया है और प्राइज एक्षन में मुलब सेट हो पा रहा है इसलिए मैं बोलता हूँ गाइज प्लीज वीडियो को लाइक करो क्योंकि इसके पिछे बहुत मेहनत लगती है कल रात को मैंने 3-4 गंटे स्टॉक ढूंटे उसके बाद आपके लिए लेके आया है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक करते हैं तो मेरे को मोटिवेशन नहीं नहीं पा रहा है तो हो सके उतना गाइज वीडियो को लाइक कर सकते हैं तो इसके पिछे का रिजन में आपको बता देता हूं अपना वही पहले रेसिस्टंट हुआ करता था स्टॉक ने ब्रेक दिया यहाँ पे तोड़ा कंसोलिडेट किया उसके बाद उपर गया फिर वही पे सपोर्ट ल तो आप देखो कि बार-बार यही पे सपोर्ट ले रहा है यह एरिया पे सपोर्ट ले रहा है एनि स्टॉक इन केस नीचे भी आएगा तो यही एरिया में आकर फिर से उपर जाने के हाई चांसे से इसलिए अपने स्टॉक को बाइ कर सकते हैं तो आपने इसको बाय करेंगे देखो एसके एंडिया रेसिस्टन बिकम सपोर्ट आपको समझा दिया तो बायर च्प 8808.35 चल रहा है टार्ड़ित तीने जारो त्य थिसो का रहेगा त्य थिसो का यह नि तीने जार पहला टार्ड़ित उसका जो प्रिवेस था यह जो प्र 3,000 उसके बाद 3,300 का भी आ सकता है क्योंकि momentum stock होते है ऐसा लेक्जिटिव daily close below 2760 यह उसका जो यह supply zone अभी demand zone बन गया उसका last लेगे 2700 वाला 2760 उसके निचे daily close दे तो stock यहाँ से विक भी पड़ सकता है इसलिए ज्यादा risk reward के इसाब से tick-tack stock है risk है 3.4% का reward है 15% का तो risk reward के इसाब से 1-4 का risk reward है और time origin रहेगा वो एक से 30 दिंग कर रहेगा तो यह अपना चोथा stock हो गया SKF India तो उसमें भी आप trading करके एक अच्छा मुना पार ले सकते हो गाईज sorry guys, अभी मैं आपको 5 और एक आखरी stock बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है krisil, krisil में buy करने का reason में आपको बता देखता हूँ तो देखो आप यहाँ पे कही resistant ले रहा था stock फिर क्या किया stock में breakout दिया, breakout देने के बाद वही level को respect किया तो यह एक बार दो बार support लिया, फिर से उपर गया उपर जाने के बाद अभी क्या कर रहा है stock वही level पर आ रहा है यह उसका पूराना पहले support ले रहा है तो अपने को confirmation कैसे मिलेगा कि वही level पर support लेगा उसके लिए मैंने आपको trend line draw किया, तो आप trend line देखो कि तो यहाँ पर support ले रहा है उसके बाद यहाँ पर फिर से support आ रहा है और अपना जो buying stop loss level उसके उपर trend line जा रहे है इसलिए मैंने इसको buying price पे डाला है कि यह buying price पे आप ले सकते हो तो यहाँ पर support ले सकते है और trend line का भी support है तो resistance become support आपको समझा दिया और trend line का भी support है तो बाइट CMB अभी चल बाइट कर सकते हैं 2543.6 चल रहा है टारगेट बहुत अच्छा है उसमें 350-32 का टारगेट है रिस्क रिवड के ही सबसे सबसे बढ़िया स्टोक है SL exit if daily close below 25 हो देखो आप देखो कि तो सिफ 43 रूपीज का ही अपने को loss है क्योंकि इसके निचे close देगा तो स्टोक में भी ज्यादा निचे आ सकता है तक भी आ सकता है इसलिए stop loss लगाना बहुत जरूरी है तो बाइंग लेवर से आप बाइंग कर सकते हैं और इसके 1.7 का है सीप देखो गाईज और रिस्क रिवर्ड भी अच्छा है 1.15 का है सबसे बढ़िया रिस्क रिवर्ड है तो आप इसमें ट्रेड करके अच्छा मुना पढ़ ले सकते हो और टाइम होरीजन रहेगा वह भी एक से 30 दिंग का रहेगा तो मैंने आपको सिंपल तरीके से चार्ट के उपर और इसमें ज्यादा कुछ लोजिक लगाने का नहीं लेकिन मैंने जो प्राइज एक्षम समझ में आ रहा है चार्ट अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं प्लीज अभी मैं पिर से आपको रिक्व लाइक मिले हैसा में आशा रखता हूँ तो गाइस प्लीज और आज इंडिपेंटेस दे भी है तो थोड़ा एक्रेसिवली लाइक करो गाइस क्योंकि आपको लाइक करने में कुछ जाएगा नहीं लेकिन मेरेको मोटिवेशन मिलेगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करो औ पांचों में आप ट्रेडिंग करके एक अच्छा मुनापर ले सकते हैं और गाइस मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ क्योंकि कल मरलब लास्ट संडे को अपने स्टॉप लोस होने के रिजन ही है कि जैसे अपने संडे को दिया मंडे से ही स्मॉल केप और मिड केप में अगर एक वीक निकल जाएगा तो फिर अपने स्टॉप लोस नहीं होंगे क्योंकि फिर स्टॉप दो पांच परसंट उपर चड़ जाते तो अपने स्टॉप लोस नहीं होता है जैसे वीप्रो लास्ट वीक दिया था मैंने तो उसमें अपना स्टॉप लोस नहीं और विर्टाप नथी। चल रहा है। तो इसलिए अगर कल इस सेल ऊप आ जाता है तो थोड़ा स्टोपलोस हो जाता है, लेकिन अपने रिस्क लिमिटेड होती है, तो वह आप ले सकता है. लेकिन आप सामने देखो कि जब भी reward मिलेगे आप ऐसा मत सोचो कि last week stop loss हो गया तो इस बार भी होगा तो अच्छी opportunity आप मिस करोगे कि समझो कि last week stop loss हो गया इस बार entry नहीं लिए लेकिन आप सोचोगे कि अगर सपोज यासे stock ने कोई भी अच्छे परपंगी है सपोज ये stock न सब्सक्राइब करते हैं तो आरब से आप एक की ट्रेड में कमा सकते हैं इसलिए मैं बोलता होगा है discipline बहुत जरूरी है ऐसा मत सोचो कि stop loss होगे तो next time stop loss हो जाएंगे आपको हर trade लेने पड़ेंगे तो ही आप पैसे कमा सकते हैं तो guys मैंने आपको analysis समझा दिया अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके जाना thank you very much वीडियो देखने के लिए और आज शाम को मैं इंट्राडे के ओपर वीडियो लेक्या होंगा जो मंडे के लिए रहेगा तो वह भी वीडियो आप देख सकते हैं अगया full time trading करते हैं तो वह भी वीडियो देख सकते हैं thank you very much guys मिलते हैं आज शाम को इंट्राडे के वीडियो में thank you bye bye take care